स्टूरिंस वेलकम बैक तू माई यूट्यूब चैनल सो इस वीडियो दे विच बच्छे इसी पास दा टेस्स नंबर फोर डिसकस करां जा रहे हैं सो फिजिक्स दा क्लास प्रस्टू दा पिपर है सब तो पहला बच्छे डिसकस करांगे नॉलज बेस कोशन नंबर वान हा कूलम्स फोर्स ओबेस विच लौ जड़ा कूलम्स लौ या ओ केड़े फोर्स नू केड़े लौ नू जड़ा ओबे करदा तो उसी पाचे फोर्स दे विच कीता भी होएगा फिजिकोस टू वन ओवर फोर पाई अपसाला नॉट क्यू वन क्यू टू डिवाइड भाई आर स्केर की असी जड़ा फोर्स वाला आया उन्हों नू नूटन लौ दे विच कनवर्ट कर दियां पूरा आटिकल ड्राइव कर चुके या सेकंड कोशन दिखो इलेक्टरिक पोटेंशिल इस इलेक्टरिक पोटेंशिल जड़ाया हो स्केलर कॉंटिटी या सो अंसर आजेगा ए स्केलर कॉंटिटी नेक्स्ट आओ वर्ग दन बाई दा बैटरी इन चार्जिंग अ कापासिटर अद एक्ट्टल अनरजी स्टोर इंसाइड दा कापासिटर आर सो साड़े को मचे अनरजी की हुन दिगाया हाफ cv स्केलर अगर असी q is equal to cv दी वैल्यू पुट कर दिया ठीक है q दी वैल्यू सो c दी वैल्यू की नियाजी की q divided by v एदा मतलब c दी जगा ते सी q पुट करण लगया q divided by v so v दिना लिक वी कैंसल so finally half qv जड़ा साड़े को answer आजेगा एदा मतलब एक दे विच साड़ half qv आ रहे है second c की करण लगया v दी वैल्यू पुट करांगे v दी वैल्यू किननी आजेगी q divided by c क्योंकि थे square आता square दी form दे विच आजेगा so आजेगा half q divided by q square divided by c so half q square divided by c so a option बचे सानू option दे विच कोई भी given नहीं हा so साड़ half finally answer की बाचेगा half qv एदा मतलब सिरफ half qv वाला साड़ा answer बिल्कुल correct हा so answer b जड़ाया right हा otherwise बचे थे question दे विच हलकी जी mistake हा दो अलग-लग answer आने चाहिए या एक answer आ रहे हा साड़ा half qv और जड़ा साड़ second answer आ रहे हा that is half q square c ठीक है जी so आ answer आने चाहिए दे सेगे but ए answer नहीं आ रहे so आप आवाली option दे accordingly इन्नों correct कर देनने हा next आएसा unit of electromotive force is so आएसा unit बचे की हुंदा हाया volt so आप आएदी option number c is the right answer next आए the resistance of a metal will increases with increasing temperature on account of अगर असी किसे भी metal दी जड़ा या temperature increase कर देने का अधी जड़ी resistance हाँ ओ भी increase कर जान दिया क्यों कर जान दी क्योंकि जड़ा आप चे वो directly proportion होँदा होदे time दे tau दे so relaxation time जड़ा या ओ decrease कर जेगा next आ what is the SI unit of permeability so permeability दा जड़ा SI unit हा that is Weber per meter per ampere next electromagnetic are made of soft iron जड़ा soft iron दा electromagnet जड़ा बनाया जान दा क्यों बनाया जान दा क्योंकि दी low retentivity दे low corrosivity हों दिया so option बसी हाजेगी low retentivity and low corrosivity examples of ferromagnetic materials ferromagnetic materials दी अप कोई example देनी हा बचे ferromagnetic materials देदा दे materials हों दिया जदी भी चरसी metal दे non-metals दो mix करके बनाया जान दाया so superconductor's नहीं हुंदे alkali metals नहीं हुंदे transition metals हो सकते या so C option is the right answer next दाद induced EMF in a coil is proportional to induced EMF कदो बन्दा जदोसे कोई magnet किसे कोईल देना दीक लेके जाने तो continuously जड़ा magnet आ बचे नो move कर दिया जिदा ही move करांगे तो magnetic field जड़ी होएगी magnetic field ने magnetic flux देना link कर जाना magnetic flux अगर ये continuously changing magnetic field होएगी तद ही magnetic flux देना link करके induced EMF बनेगा so changing magnetic flux होनी चाहिए दिया so C option rate of change of magnetic flux through the coil next आजो addigrant are produced addigrant कदो बन दाया जदो असी किसे metal नो असी की किता तो असी examples बचे था नो याद होनी है के दा दीक disk रखी होई है ते coil दे विच असी जड़ाया current पास किता changing magnetic field जड़ी बार-बार change हो रही है उदी बचाना जड़ाया induced current जड़ा प्रड्यूस होन्दा उन्नू ही असी addigrant बोल दन्या जड़ी बिच continuously magnetic field चेंज होन दिया so वेरी हो रही है that is A option metal is kept in varying magnetic field next आज identify the principle behind the working of AC generator AC generator दे पिछे केड़ा कौन कम कर दाया Faraday's law which of the following has minimum wavelength so minimum wavelength दा बचे trick दी वीडियो था नो औरेड़ी upload किती हुई है तुसी short video दी विचे जाके देख सकते है so trick दसी सी Ram may I visit your ex-girlfriend so last which की आ रहा gamma rays ठीक है Ram may I visit your ex-girlfriend so last which की आ रहा gamma rays ठीक है जी gamma rays दी टी wavelength हो सबतो cut होएगी क्योंकि red light दी wavelength सबतो जादा हों दिया so answer आजेगा gamma rays next which type of slender does the electric field due to point charge obeys जिड़ा symmetrical electric field जिड़ी electric field आँ symmetric हों दिया so किद़ा दी symmetry हों दिया sappharkal symmetry so option number A आजेगी sappharkal symmetry when a dielectric material is introduced between the plates of a charged conductor असी charge conductor दे अंदर कोई dielectric slab insert कर देती जिदना ही dielectric slab insert करांगे definitely एन्नों भी charge कुछ ना कुछ चाहिदा है जिदी वजानाल जिड़ी आप plate से विचका अर्ली electric field की होजेगी decrease होजेगी next are 64 drops each having the capacitance C and a voltage V are combined to a bigger drop असी 64 drops लेती है और उन्हानों combine कर देता if the charge of the small drop is Q जड़ा charge आओ Q हा तक यंदे bigger drop दे उपर charge करना होएगा bigger drop दे उपर charge करना होएगा 64 Q so total अपा charge ही करना है so 64 Q नों मतला की लग-लग Qs नों बचे add कर दो 64 times so 64 Q अंसर आजेगा so answer आगया है दा D 16th question देखो if a point if a unit positive charge is taken from one point to the another over a equipotential surface बचेगा अगर असी equipotential surface लेने हा हर एक point दे उत्ते potential same होंदा अगर दो points देविच का अगर असी एक point तो दूसरे point तक लेके जाने हा तो कोई भी work नहीं होएगा so no work is done या फिर 0 work done so option number D आजेगी no work is done next the color is of 340 kilo ohm 340 kilo ohm नू पहला convert करो ohm देविच ठीक है plus minus 5% so यनू कितना लिख सागने हा 3 4 into 10 raise to the power 1 power और 3 power आगया 4 plus minus 5% so B B Roy has Great Britain so साटे को 0, 1, 2, 3 and 4 so तीसरे नमबर ते काऊन है orange चौथे नमबर ते काऊन है yellow then 0, 1, 2, 3, 4 so again yellow, gold so साटे को केड़ी केड़ी colors आ रहे हा orange, yellow, yellow, gold so option number देख लो A option आजेगी orange, yellow, yellow, gold next time the combination combined resistance of 6 and 12 ohm connecting in parallel अगर असी नो parallel जोड़ देया so 1 over R दा अंसर की उन्दा 1 over R1 plus 1 over R2 so आगया 1 over 6 plus 1 over 12 so 12 दा बच्चे LC मा आगया उपर आजेगा 2 plus 1 so आगया साटे को 3 over 12 cutting करके आगया 1 over 4 so R P दा अंसर की ना आगया 4 ohm so answer number, option number बच्चे थोड़ आजेगी D 4 ohm next time how many electron pass in a 1 second when current is 1 ampere बच्चे उसी I पता करना है I is equals to Q over T Q is equals to IT हुंदा so according to quantization of charge Q के दे इकोला है N E divided by T so number of electron की निया 1 E दी value थोड़ इकोल बच्चे N दी value सौरी ऐसी find out करनी N दी जगा थे N E दी value 1.6 10 raise to power minus 19 time की ना सानो गिवना 1 second सो इथे 1 second आई दी जगा थे 1 so N दी value की निया आगी 1 divided by 1.6 10 raise to power minus 19 हुन 1 नो 1.6 ते नाल ज़दो तुसी divide करूंगे साड़े को answer आजेगा 0.625 10 raise to the power minus 19 न उपर लेके जाओंगे ता plus 19 पर हैदा दा साड़े को option दे विच कोई भी answer नहीं ता सीख point shift कर देना 6.25 10 raise to the power 18 so साड़े B option जड़िया right answer आजेगा next a point charge is moving upward in a magnetic field directed towards north the particle जड़ाया किदर नो move करेगा south pole अगर north अगर definitely south pole जड़ाया move करेगा next question आग the number of turns of a coil is double अगर आसी number of turns किसे coil दे अंदर double कर देनिया ठीक है उते magnetic field जड़िया coil दे अंदर आसी पता कर देनिया so coil दा बचे formula किया mu not over 4 pi 2 pi i divided by r square ठीक है को कि number of turns आता आसी n ना लेके देता हून उना ने की क्या कि असी की केता coils दे जड़िया number of turns आ उनुगी कार देता double एदा मदले थे 2N कार देता कैंदे जड़ि magnetic field आ ओ किया आवाली सारी टर्म था बचे पुराणी magnetic field है था मतला की होगी थो दे double so answer आजे का option number A double next आ two free parallel wires carrying current इना opposite direction दो सटे को wires है एक upward current जा रहे है ते downward current जा रहे है कैंदे दोनों wires इक तूस्रे नो की करणगया अगर सेम डारेक्शंच करणट हो था track करदा अगर opposite होवे था repel करदा next आ impedance of minimum impedance कदो ब्राबर होएगी जदो XL डेड़ाया XC दे equal होएगा next आ in which of the following circuit is a maximum power dissipated is obtained सब तो जादा power के दे विच हुंदिया pure resistive दे विच so pure resistive circuit दे विच next आ which of the following statement is false for the property of electromagnetic wave कैंदे electromagnetic waves दे विच केडी चीजा जडी property आओ गलत लिखी होई number one both electric and magnetic vectors attain the maxima and minima at the same place and same time so बच्चे maxima and minima इक हुंदिया इस तरीके ना wave जान दी और दूसरी इस तरीके ना एक time ते एक maximum हुंदिया एक दूसरी minimum हुंदिया so पहली ता option correct हा second हा the energy in electromagnetic wave is divided equally between electric and magnetic vector so दोना चा ब्राबर ही से च वंदिया यह वी correct है next हा both electric and magnetic vectors are parallel to each other बच्चे parallel नहीं हुंदिया कि दोनो एक दूसरे ते perpendicular हुंदिया so parallel नहीं हुंदि so ए option जडिया गलत हाय दा मतला C option is the right answer next हा the variation of electric potential and electric field at a distance R from the center of the short dipole हुन साथी को बच्चे short dipole है short dipole दे अंदर जडित्वादी number 1 हुना नहीं क्या गयाया कि electric potential potential द फॉर्मूला की हुनदा V is equals to 1 over 4 pi epsilon 0 P cos theta divided by r square so पहला दा आजेगा r square so r square आर्या ते आर्या ठीक है हुन असी E निकालना हुन E केदे इककोल आएगा बच्चे इदा formula लिखो E is equals to 1 over 4 pi epsilon 0 P divided by r cube bracket start 3 cos square theta minus 1 so एथे गिया r cube so एथे आजेगा r cube so r cube बच्चे H आर क्यूब नहीं आ रहे है मनला B option is the right answer next a magnetic needle suspended by a silk thread is vibrating in a earth magnetic field असी किसे needle नो किसे silk thread दे नाल magnetic field दे अंदर लटका देता the temperature of the needle is increased हुन temperature जड़ा असी needle दा increase कर देता ता की होएगा बच्चे टेंपरिचर रा ओ डाइपोल मोमेंट दे inversely proportional हुनदा ठीक है M मतलब किया थोड़ा magnetic dipole moment अगर magnetic dipole moment decrease हो रहा ता की होजेगा temperature जड़ा थोड़ा increase हो जूगा so option number आजेगी B time period increase ठीक है क्योंकि ये decrease कर रहा temperature ता की होजेगा थोड़ा time period जड़ाया ओहो sorry ये थे की हो रहा increase हो रहा ता की होजोगा decrease time period की होजेगा decrease क्योंकि opposite हा दोनों ज़ानी ठीक है so next आजो 20th question हा what is the dimension formula of capacitance capacitance our dimension formula Q is equals to CV उन्हानी capacitance क्या मतलब सीधा dimension formula Q divided by V ठीक है I T I T मतलब A T divided by V M L square T minus 3 A minus 1 so सारी नूं solve करके देखलो M minus 1 L square so 30 बच्ची option number L square A square T raise to par मतलब की D option जड़ी हा right answer आजेगी next देखो if 500 Joule अगर 500 Joule of work is done to move a charge of 10 Coulomb अगर N Coulomb जड़ा charge हा तुसी एक जगा तो place किता when potential of 20 volt जदो धी potential 20 volt हा another place where potential is x volt दूसरी जगा ते जड़ी potential हो x हा कैंदे find करो x दी value so साथे को बचे work done दा formula आया QV हुण क्योंकि दो potential दी गाल कित्ती गिया एक x दे एक v दी so असी लिखिया x minus v अदवास तो सी formula कित्ता होण v2 minus v1 so इत्थे नाने x के आता आसी x लिखांगे x minus v so work done किनना 500 q दी value किनना 10 v बचे थे आएगा v minus x दी जगा ते x ते v1 सानू गिवाना 20 आ 00 ना कट्टीगी आगया 50 is equals to x minus 20 minus 20 दूसरी पास से जाएगा ता plus होजेगा so x दी value किनना आजेगी 70 so x दी value किनना आगी साथी 70 so 70 volt मतलगी थाथी c option is the right answer next 2 micro coulum 4 micro coulum 10 micro coulum capacitors are connected in series series दे विच capacitors जोड़ेया series दे विच मतलगी 1 over c1 plus 1 over c2 plus 1 over c3 so LC हम लित्ता साठे को आगया 20 10 plus 5 plus 2 so साठे को आगया 17 divided by 20 so 1 over c दा आंसर हा so कल्दा c किनना हुजेगा 20 divided by 17 so बचे divide करके दिखांगे तो साठे को आजेगा 1.2 so 30th दा आंसर आजेगा 1.2 micro farad next time you are presenting 3 resistors each measuring 3 ohm 3 ohm दे साठे को resistance हा what is the difference between the total resistance of the resistors combined in a series and a parallel पहला बचे series दो जोड़े R के दे इको लाएगा R1 plus R2 plus R3 3 दे अगया 3 plus 3 plus 3 दे आजेगा 9 ohm अगर असी parallel दी गाल करिए ता किनना आएगा 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 किनना आजेगा 3 over 3 कट क्या गया 1 9.1 गए था 8 ohm so answer आजेगा थोड़ा 8 ohm 8 ohm option number A next a horizontal component of earth at the place of 3.2 into 10 raise to power minus 10 tesla and our angle of dip is 30 degree 60 degree the resultant intensity of earth magnetic field जड़ा सी पता करना so साथे को बचे formula है B cos theta theta के ना 60 degree is equals to H so सी H दी value पता करनी है ठीक है H B दी value पता करनी है actually B H divided by cos 60 cos 60 उपपर लेकर जावां के ता साड़े को आजेगा secant 60 H दी value हुनके निया 3.2 into 10 raise to power minus 5 ते को secant 60 दी value के निया 2 so सारे नो solve कीता तो साथ answer आगेगा 6.4 into 10 raise to power minus 5 so B option is the right answer next time when current in a coil changes from N to N मतला I2 तो I1 change होया the time 0.1 second लग गया average voltage मतला EMF गिवन है self induction जड़िया तो सी find out करनी so self induction दा बचे formula की हुनदा है E is equals to L Di over dt so 50 is equals to L into Di मतला की maximum किनना सी 5.2 minus किते ता time किनना 0.1 सारी calculation solve करना साथ एको answer आजेगा 1.67 ठीके जी so answer देखलो E option 1.67 34 देखो find the wavelength of electromagnetic wave of frequency 4 into 10 raise to the power 17 हुन lambda के देखको हुनदा C over velocity 3 into 10 raise to the power 8 frequency frequency के देखको हुन दिया गिवन आसा नू 4 into 10 raise to the power 17 इस सारी नू बचे solve करके देखलाना साथ दिकोएगा 0.75 into 10 raise to the power minus 9 पर इधा दी कोई भी option निया था असी का point shift किता 7.5 into 10 raise to power minus 10 meter so option number 30 A जड़िया correct answer आजेगा आज दा last question हा galvanometer of resistance 15 ohm galvanometer दी resistance 15 ohm हा full scale deflection मतलब IG दी value 2 milliampere हा which is 2 into 10 raise to power minus 3 और shunt resistance असी पता करनी range की निया I so shunt resistance of formula IGG divided by I minus IG so IG दी value 2 into 10 raise to power minus 3 G दी value 15 divided by current 5 minus बचे 2 into 10 raise to power minus 3 नू किता लिख सका देया 0.002 so आज सारी टर्म नू जदो तुसी solve करूंगे बचे थोट answer आजेगा 6.0 into 10 raise to power minus 3 so A option is the right answer ठीक है जी so video नू लाइक कर दियो बचे अपनी friend circle तक share कर दियो और subscribe करना ना पूलना thank you so much प्राइबंगे बॉके करदे नो किय 걱정ै उल्वड़ कर दिए घर eder ना हुके कर दो ख दोने कर दो दो तक weather आजे यड़ कर दो और दो ट म।ू कर दो दो आजेगे उलवड़的 करदेो लागे कर हुआ Mcम तो कर दो पूलना